नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त शाम सावन पॉप आवर अफ नुटिशन और एक वीडियो के साथ में जो जरूर कुछ ना कुछ वैल्यू आपके लिए क्रियेट करेगा तो आज का टॉपिक है दोस्तों राइस वर्सिस रोटी तो इस वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों कि राइस और रोटी में से क्या है अफकोस बेस्ट नूटिशन वैल्यू और दूसरे ऐसे कुन से आप्शन से हमारे लिए जो और हैल्यूर है दूआ का वेड गान करने का के इंडिविज़ जिसको एक जेनरल येक हल्दी लाइस्टील फॉलो करना है उसका कोई सॉप्सिफिक गोल निय है प्ट लॉस या मसल गई गा मट एक जेनरली बैलेंस डायट फॉलो करना है एक हल्दियर लाइस्टाईल अपनानी है तो तेन त तो दोस्तों अगर हम नुट्रिशनल वैल्यू की बात करें तो 3-4 चपाथी और 1 कप कुक्ट वाइट राइस की कैलरी जो है वो अल्मोस सेम रहेगी आपको अराउंड 250 से लेकर 300 तक कैलरी मिलेगी इन दोनों में अगर अगर आपका गोल है fat loss weight loss का अगर आपका गोल मसल गेन का भी है तो भी यह इंपर्टन्ट है और सबसे इंपर्टन्ट चीज है आपको होल वीट से मिलेगा complex carbohydrates जो काफी important है unlike white rice क्योंकि white rice से आपको मिलेगा simple carbohydrates simple carbohydrates आपके sugar level को spike करेगा आपके insulin level को spike करेगा आप insulin resistance पी हो सकते हो तो definitely हमें simple carbs नहीं चाहिए जो white rice से हमें मिलेगा क्योंकि वो whole grain जबकि जो wheat है whole wheat है उससे हमें मिलेगा complex carbohydrates slow digesting carbs है दोस्तों वो जिस्ते हमारा insulin level जो है वो spike नहीं होगा हमें जो energy है वो throughout our day मिलेगी okay and that is what we need for fat loss, weight loss, muscle gain, जो भी आपका goal है एक healthier life, healthier lifestyle अपनाने के लिए आपको definitely whole grain चाहिए तो रोटी और white rice में से definitely better option है whole wheat chapati तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे लोग है I know जो कि rice eater है जो rice को बिल्कुल avoid नहीं कर सकते है तो उनके लिए I will suggest कि instead of consuming white rice जिसमें कोई भी nutrient actually होता नहीं है क्योंकि उसमें से germ layer brand layer जो है वो हिकाल दिया जाता है दूस्तों और यह जो germ layer और brand layer है उसमें ही सारे nutrients होते है fiber जो है वो brand layer में होता है और सारे nutrients जो है वो germ layer में होते है और white rice basically उसको polished किया जाता है polish करने के लिए you know chemicals भी use किया जाते है तो basically वो industrially processed rice है refined किया हुआ rice है जो हमें नहीं चाहिए क्योंकि zero calorie हमें मिलने वाला है no nutrients no vitamins no minerals protein भी काफी कम होगा उसके अंदर तो उससे better option है कि आप brown rice consume करें ना brown rice में भी researches हुए है कि brown rice में you know दो चीज़े हैं जो मौझूद है जिसके वह से शायद रोज brown rice जो है वो भी आपको consume करना नहीं चाहिए तो क्या है better option तो दोस्तों मैं आपको suggest करूंगा कि आप white rice घर पर ना consume करें white rice काने के तो बहुत occasions आते हैं जब भी आप शादवी पर जाते हो तो white rice ही होता है जब भी आपको या आउटिंग के लिए पार्डी में जाते हो या टीम का लंच है तो उदर तो आपको white rice कंसुमी करना है right so currently lockdown या जो को situation है उसके वैसे शायद आपका white rice या बाहर खाना बिल्कुल बंद है पर अफकोर्स ऐसे situation इंपरोगी I don't think you need a reason to consume white rice right तो घर पे ना बनाई है white rice, zero calories है उसके अंदर कुछ फाइदा नहीं है आपको उसका तो अवाइड कीजिए मैं सजेस्स करूंगा जो भी में परस्नली करता हूँ दोस्तों वह है कि आप shift कीजिए between brown rice and semi brown rice semi brown rice है basically hand pounded rice hand pounding जो है वह एक traditional technique है जो हमारे farmers use करते है ancient technique है basically जो हमारे farmers use करते है to remove the husk जो husk है एक layer है rice के उपर से वो remove करने के लिए instead of melts no instead of industrial processing हमारी जो ancient technique of hand pounding है उससे वो husk है वो remove क्रिया जाता है now brown rice जोस्तों वो whole grain है उसमें से सिफ husk इंकाला दिया जाता है बाकि जो दूसरे दो layers है brown और germ वो intact रहते हैं जिसके वैसे हमें सारे nutrients सारा protein सारे vitamins mineral fiber सब कुछ उसके अंदर मौजूद है but brown rice का जो research होए है उसे महलूम पड़ा है कि brown rice में anti-nutrients भी है anti-nutrients basically ऐसी चीज़े है जो शायद आपके nutrients के absorption को impact करें तो phytic acid एक ऐसा compound है जो brown rice में पाया जाता है unfortunately but yes whole grains में पाया जाता है तो wheat में भी वो मौजुद है हम बात करेंगे उसके बारे में but brown rice में phytic acid करके compound है जो पाया जाता है जो anti-nutrients है क्योंकि वो आपके other nutrients, other vitamins, minerals के absorption में impact करेंगा basically iron, zinc और calcium के absorption में impact करेंगा तो आपको इन minerals की deficiency हो सकती है अगर आप brown rice को regular consume करोगे for a longer period of time और second जो चीज़े दोस्तों वो है arsenic, toxic element, toxic compound है जो rice में पाया जाता है और unfortunately whole grain brown rice में काफी ज्यादा मातर में पाया जाता है as compared to white rice तो यह दो चीज़े हैं basically जिसके वैसे modern science or modern researches के हिसाब से brown rice भी हमें daily नहीं consume करना चाहिए of course वो एक whole grain है उसके फायदे बहुत सारे है phytic acid जो मैंने बताया उसके health benefits भी है लेकिन अगर वो हम ज्यादा quantity में हमारी body में जा रहा है तो then it becomes a problem right तो उसकेस में मैं personally क्या करता हूँ जोस्तो मैं अगर इस विक मैंने brown rice consume किया next week I shift to semi brown hand pounded rice rice क्योंकि जो hand pounded rice rice है वो whole grain नहीं है by the way उसमें से husk निकाल दिया जाता है और उसमें से जो brown layer है इसके इंतर फाइब मोजूद होता है वो काफी दिस्टब हो जाता है जुस्तों intact रहता है but you know I will say 50 50 percent है but you know impact होता है brown layer वो destroy होता है कुछ हद तक but the hand pounding method है ancient method है उसके वे से phytic acid जो है उसकी उसका वो remove हो जाता है method के वे से that is one of the main benefit of hand pounded rice phytic acid का level है वो काफी कम हो जाता है दोस्तों मेरे पास दोनो brown rice और semi brown rice hand pounded rice अभी है कि मैं personally उसे consume करता हूँ तो यह है brown rice यह है semi brown rice दोनों में अगर आप देखोगे तो ज़्यादा difference नहीं है in terms of color ठीक है दोनों kind of lightish brown है तो difference इसे समझेगा नहीं आपको but definitely white नहीं है polished rice नहीं है दोस्तों ठीक है और अगर में brand की बात करूँ तो आइवर्ड बहुत सर ब्रैंड से आप online search कर सकते हो Amazon पे बिग बास्केट पे आपको semi brown hand pounded rice के बहुत सर ब्रैंड मिल जाएंगे मैं जो consume करता हूँ वो मैं आपके साथ share करता हूँ मैं कोई बता नहीं रहा हूँ आपको बोल नहीं रहा हूँ कि यही brand purchase करूँ मैं लेता हूँ 24 Mantra Organic का यह वाला semi brown rice में इसी ब्रैंड का में लेता हूँ उसमें लिखा हुआ है hand pounded rice ठीक है जिसे मैंने पहले का बहुत सारे brands है आपको मिल जाएंगे तो कोई ज़रूरी नहीं कि आप इसी को purchase करो और अगें दोस्तों यह कोई sponsored video नहीं है दोस्तों ठीक है ना कि नहीं मुझे कोई commission मिलने आला है just sharing वो चीजे जो मैं personally consume करता हूँ ताकि आपको benefit मिले उसका और शायद आपको time नहीं डालना पड़े है आपका आपको इसी चीजे आपको इसमें प्राइंटिक लग रही है तो शायद आप मुझे भी बता सकते हो ताकि मुझे आपसे benefit मिले आपके research से benefit मिले तो अगर इसी कोई चीजे है जो आपको इसमें प्रॉब्लमेटिक लग रही है तो definitely मुझे ज़रू बताएं definitely दोस्तो white rice को avoid कीज़े दोस्तों अगर आपका कोई भी गोल हो white rice को definitely avoid कीज़े आपके insulin level को spike करेगा sugar level को definitely spike करेगा अगर अगर आपको fat loss weight loss करना है तो अगर आपका insulin level spike हो रहा है आपको insulin resistance का भी problem हो सकते हैं डिबेटीज जैसी बीमारे भी फेस कर सकते हो plus अपका weight loss तो definitely नहीं होने वाला है definitely shift कीज़े brown rice या you can also try hand pounded semi brown rice और जैसे मैंने कहा एक हफता अगर brown rice consume किया है तो next week आप shift कर सकते हो semi brown rice पे लोगी hand pounded rice ancient method ancient technique है आपको amazon पे big basket पे जो भी online portals है आपको उस पर यह जरूर मिलेगा definitely give it a try healthier option है जरूर try कीजिए I personally recommend to all my friends इसलिए मैं आपको भी recommend कर रहा हूं तो चलिए दोस्तों वापस चलते हैं rice versus रोटी की तरह रोटी की बात करें whole wheat से बनती है ना whole wheat में जो एक problem है दोस्तों वह है gluten right बहुत ही famous हुआ है gluten एक type of protein है जो wheat में पाया जाता है दोस्तों ना gluten से दरने के कोई बात है ने वेसे अगर कोई gluten intolerant है जिसको wheat खाने से problem होती है digestive issue होता है कुछ problem होती है allergy है basically gluten की तो उनको avoid करना चाहिए जैसे बहुत चाहे रोगों को पीनट से energy होती है राइट तो वह पीनट से अवाइट करते हैं तो अगरे आपको है जिसके वएसे आपको whole wheat रोटी या चपाती हफते में एक या दो बार अगर आप अपने मील्स में लो तो बैटर है बैटर ऑप्शन होगा मल्टी ग्रेंड चपाती या रोटी जिसमें आप मिक्स कोगे whole wheat आटर के साथ में दूसरे grains जैसे जवार है बाजरा है नाचनी है और बहुत सारे multiple बहुत सारे दूसरे flows है जो आपको benefit दे सकते हैं whole wheat के अंदर problem है दोस्तो एक starch ही एक fattening starch है उसके अंदर आपको इन्सुलिन लेवल को बहुत स्पाइक करता है और जैसे मैंने पहले कहाँ इंसुलिन लेवल अगर आपका spike हो गया तो fat loss तो भूल जाओ आप नहीं होगा आपका weight gain जरूर होगा और अगर आप 3-4 चपाती से अगर आप ज्यादा चपाती खाओगे ना तो आपको एक लथार्जी फिलिंग आएगी आलसी पन आपको आएगा आप एनर्जेटिक महसुस नहीं करो दें तो अगर आपको चपाती कंजूम करनी है तो होल वीड चपाती आप हफते में एक या दो बार लो असल में परसनली सजेस्ट करूंगा और यह मैं परसनली फॉलो करता हूँ अदर्वाइज डेफिनेटली प्रिफर मल्टी ग्रेन यह नो फ्लोर से बनाई हुई चपाती अगें मल्टी ग्रेन फ्लोर जो हो है वो में बा तो चरिए बनाई हुआ और आएक उपोर्टब्स चीज है दोस्तों कम्प्लीट प्रोटीन कम्प्लीट प्रोटीम इसमें ऑल्नाइन असेंशल अमिनो-ासेट squid ना प्लांट बेस्ट प्रोटीन होता है उसमें तो नान एस्टेंशल अम्युनो एसेड़ सेड़ और अगर है तो एक दो अम्युनो एसेड्स का जो कॉंटेटी यह वो कम होता है तो definitely वो प्रोटीन का वो बेनफिट हमें हमारी बोडी को नहीं मिल पाता है तो शायद हमें non-veig source of protein से मिलें तो दोनों whole wheat और rice जो है वो complete source of protein नहीं है उसमें एक दो amino acids की कमी है या तो quantity में कमी है तो I would suggest कि आप जब भी छपाती होल वीड चपाती अगर खा रहे हो या वाइट राइस भी खा रहे हो तो आप डाल्स को कंजुम करें बहुत सारे डाल्स हैं लेंटल्स हैं तो जब वाइट राइस और मुंदा फर एक्जंपल आप कलब करोगे तो आप जो आपको जो प्रोट उसका इतना benefit नहीं होता है तो डाल जो है वो डफ्रेंटली कंजुम करें और इम्पोर्टन चीजह दोस्तों डाल्स दो डेफिनेटली चंजुम करें बट इंपोर्टन चीजह अन पॉलिश डाल को कंजुम करें अगें जो बजार में डाल मिलती हैं लेंटेंग मिलते हैं पॉलिष्ट वाले नहीं चाहिए दोस्तों हमें चाहिए अन पॉलिष्ट डाल और परसनली कंजूम करता हूं टाटा का पॉलिष्ट अगर आपको बजार में दुसरे अन पॉलिष्ट डाल में तो आप वह भी ट्राय कर सकते हो बट डेफिनेटली आपको रिक्वेस्ट अपन पॉलिष्ट डाल अपनाई है क्लब कीजिए और उसका बेल एफिक लिए तो दोस्तों कंक्लूजन यह है कि अगर आपको चूस करना है बेट्विट राइस और होल्विट चपाथी तो डेफिनेटली विदा रुट आपको चपाथी को प्रिफरेंस देना है और अगर आप यह हाइट राइस या राहिट पक्राइट कव Agora सबस्तों करना ही चाथे ओए तो ब्राउन राइस और सपनी ब्राउन राइस और फ्रेंस देजिए और होलिट चपाथी के बदले आप बदले अगरे मल्टी ग्रेन chodzi ब्लोह का इस्तवाल कीजीए चिपाथी या रोटी बना का इस्तमान ज़रूर करें तो दोस्तों बिफोर आ एंड इस वीडियो में और एक इंपोर्टन चीज के बार में बताना चाहूंगा जो मैं खुद परस्नली काफी सारे दोस्तों को मेरे सजेस्ट करता हूँ और डेफिनेटली आपको भी सजेस्ट करूंगा कि आप अपने पो तो अगर आप अपने पोशन साइस को कॉंटिटी को कंट्रोल कर पाओगे तो डेफिनेटली आप कम कम कैलरी जोगे आप अपको मसल गेंग करना है तो आप उसकी साबसे कैलरी को मैनिपलेट कीजिए पोशन साइस काफी इंपर्टन है दोस्तों तो उसको ध्यान दीजेए देफिनेटली इंपर्टन चीज दोस्तों डेर में आपको क्या परिफर करना चाहिए राइस और रोटी में तो दोस्तों अस पर आयो वैदा ठीक है हमारी डाइजेस्टी और जो है वह वह वीक हो जाती है आफ्टा संसेट ए काफी इंपर्टन कंसेट दोस्तों मैंने इसके तो जो डाइस्टी अग्मी है वह वीक हो जाती है आप असे इसके वेज़े से हमें यह नो हाट डाइजेस्ट फुड नहीं कहना चाहिए तो राइस और रोटी में से मैं परसनली आपको सजेस्ट करूंगा जो मैं फॉलो करता हूँ वह है कि आप चपाटी खाओ इस और एक पर बनेफेट्स है तो ब्लैक पेपर को इस्तमाल करो अगर आपको वाइटराइस कंगा है अगर अगर देना वनना प्रफर को चपाटी दो या तू चपाटी विलना थान नहीं अगर यह वीडियो में जो इनफ इनफेशन मैंने आपके साथ शेयर की है वो कुछ वेल्यो करें आपके लिए कुछ वेल्यू क्रेट कर पाई आपके लिए कुछ यह लो हैल्प मीनिया पको सुदिद कर थो तो ड़िए मुझे मुझे कमें चार्ण करके जरूर बताईये कु इंपर्मिशन हेल्फ फुल लगी तो डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राब करना ना भूले वो बैल इकन को भी प्रेस कीजिए मोर इंपोर्टेंटली इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए दोस्तों क्योंकि शेरिंग इस करेंग राइट तो डेफिनेटल झाल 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 झाल